लेटा अगर कहिए तो बहुत कुछ एचीव करके जा रहा है यहां से इतनी कम उम्र में यहां का मतलब नेचर भी ऐसा है और यह एक दम खुली सी भी जगा है मैं तो यह बोलना चाहूंगा कि जिनने अच्छी कोशिश करोगे उतना ही अच्छा पर नाम लेगा तो फिर मेलेटरी और शैनिक दोनों कौलिफाई कर गिया हाँ फील तो होता है दूर छोड़ा है बट यह महनत कर रहा था और खुद की मर्जी से भी आया है राम राम जी मुक्षपो जलको पर थारो बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं पहुंची हूँ टोड़ी गुड़ा गोड़ जी का अंदर और थे भी कुछ दिना पहली एक वीडियो है वो देखे होगो कि भई अजमेर मैं पहुंची और अजमेर का अंदर ही मंगलम स्कूल को दोरो है वो करन आपा चाला तो मंगलम स्कूल को मा दोरो करन नहीं जा पाहुंची ही और बीच में दख्या कि भई कुछ पेरेंट्स ही कि आपणान मिला तो सोचाओं आपा बात्ची तेब करा क्योंकि थेला वगेरा यह लेकी जा रहा है कि आज यह कहीं आडे आ यह तो बहुत अच्छी बात लगी की थे मतुरा में परस्ट नेड़ों है तो मैं यह हमारी वाइफ है यह हमारी लड़की है और हमारी भांची है तो संकर जी सब सो पहले हैं बताओ त्या खुद भी फोजमा हो आज अठीक है यह पाहुंच यह मैं पिछले डेर साल से बच बच्चे को इना छोड़ा हुआ था पिछले साल ज्यादा वक्त नहीं मिल पाया लेकिन बच्चे ने सेने की स्कूल तिलया के लिए क्वाइलिफाई किया था लेकिन हमने एक चांस और देना चाहा बच्चे को ताकि पूरा समय दें तो आरमस के लिए अच्छा से प्रिपे जारकंडू जुंझनू गुढगोर्जी टोड़ी को तो बहुत ज्यादा मतलब इस पेस से बहुत जगा निकल जाए तकरीवन तेरा सु किलोमेटर का हमारे यहां से यहां का डिस्टेंस है तेरा सु किलोमेटरू अठे कॉंटेक्ट कहें हुए उठारू यह हमारे जिसे य केटेगरी में था तो तो हम भी उसी से मोटिवेट हुए जगा है जहां एक अच्छा प्रिप्रेशन मिल पाए और बच्चा अगर आए में सैनीर के लिए अच्छी तैयारी मिल पाए और अगर एडमिस्ट लेने में सफलता मिल जाए तो इस से बहतर क्या हो सकता है तो अठ सारे 9 साल का था अभी just 11 years complete हुए हैं अच्छा अच्छा तो अठे जब थे छोडबन आया तब की इस्तती ही और आज के कुछ है मतलब बेटां थे ले की जा रहे हो जब बेटा अगर कहिए तो बहुत कुछ एचीव करके जा रहा है यहां से इतनी कम उम्र में बिना मा बाप के एक अकेले खुद को सर्वाइब करना एक चोटे बच्चे के लिए बहुत मुस्किल होता है ऐसी जगह पे आके बच्चे का एक बेस अधार बनना एक आरमेस जैसे स्कोल में रिटेन टेस्ट क्वालिफाई करना सैनिक में अच्छे मेरिट में आके अच्छे नंबरों से एक मतलब पास करना तो नंबर कितना आया मेरिट कितनी है सेनिक में हो या मिलिटरी में तो नंबर का पता नहीं चल पाता वो क्योंकि क्वालिफाई ही बताते है नेक्स राउन के लिए तो इंट्रूव्य के लिए क्वालिफाई किया हुआ है इंट्रूवी हो चुकी है बात करना तो भाई सैनिक श्कूल में बच्चा को दाखिल होना जारू है अच्छा खोसी महसूस हो रहा है कि जो चीजें हमने सोची थी उसमें बच्चा खरा उतरा है उमीद है कि इंट्रूवी भी पास करें और अगले राउंड जो मेडिकल है उसमें पहुंचे बच्चा मे अभी मेडिकल राउंड आना बाकी है काउंसलिंग चल रहे है उसके बाद जो स्कूल में सीट अलॉटमेंट होगी वहां मेडिकल के साथ डॉकुमेंट स्पोट अप करने होंगे एडमिसन लेना पड़े जाए अभी फिलाल यही प्रोसेस है तो भाई साथ में आपा स्टू कुआप आखि तो यहां पर्ण करता सब्सक्राइब स्कूल आए है बयाट था क्री तो बाहरे तो सब्सक्राइब मुझे भूंज्ष यहीं कि अधिक लगए पार्य होगी परहाई में मुझे पहले सुबन नहीं आ तो किया परहाई थे बाद में नेक्स्ट एयर में मुझे और भी जादा कुछ समझ में आने लगा नहीं समझ में आता था तो उस टाम पे आप क्या करते थे पूर्सता था sir से तो sir बताते थे हाँ अगर कलास में भी नहीं समझ में तो अक्ष्ट्रा भी कुछ होता था क्या हाँ लाइन वारिश पूछा जाता था कि आपको क्या दाउत है हाँ तो उस टाइम पे डाउट कलियर करते थे आप हाँ खाना पिनाच्छा लगा है आखा हाँ बिलकुल और याका वातावरन या खुली हुई तो बच्चे देख रहे हैं आपकी तरह वह भी सेनिक स्कूल में एल्टरी स्कूल में पढ़ना चाते हैं और यहां पर आना चाहते हैं तो क्या कुछ बोलना चाहोगे मैं तो यहीं बोलना चाहूंगा कि जिनने अच्छी कोशिश करोंगे उतना यह अच्छा प्रेनाम लेगा तो आपने कोसिस की रहो आपको प्रेना मिलता जा रहा है दिरे दिरे हां तो आपके जो गुरूजन असे रही आपर पड़ाई करवाते थे वह कैसे थे उनको आप क्या कुछ बोलना चाहोगे वीडियो के माधिम से मैं तो उनको यहीं बोलना चाहूंगा कि होलना एक करवाया है उनको दनियवात कहना चाहूं पास करवाया है मैंनत करवाई थी पर मैंनत कर वाने की तभी तो क्या भाई तो भी टाम पर के जोच रहा कि आपा तो बिल्कुल मिठी का तील हम छोड की जा रहा है कि ऐस चाहिं पर क्या सोचा था पस्ट माय तो फिर फिर चाहर महने में लड़का चैनिक का कॉलिफाइड कर गया था तो इसलिए फिर एक साल और मौक दी ए तो फिर मोलेटरी और शैनिक दोनों कॉलिफाइ कर गिया जो पीता जी हुई भाक अभी दिल हुए पर गठे ना गठे इस्ट्रोंग मतलब अपने दिल ना डाट लें की ठीक है बैटो जठे भी सेफ है एक माता को दिल ज्यादा बहल जाए तो बेटा के लिए कि तो दिल बहल तो खाना कर लिए उठा सौन उठन का लिए मैं खुद से आई थी ना इन छोडने के लिए लड़के को तो मैं खुद देखी तो में थोड़ा लगा कि हां छोडने लाइक है तो खानो-पिणों की सोक अडिया को बताया गया था और फ़र्ष्ट दिन ही हम देखे खाना यहां खाके गये थे तो हमें अच जाएंगे लेकिन यहां पर कॉल करें तो पूरा मदद मिलती है बेटाओं कब-कब बात हो जाती थारी सबते में संडे वाई संडे और बीच में अगर वैसी प्रॉब्लम हो तो भी बात हो जाती है तो और जो माता-पिता देख नहीं बान के कुछ बोलना चाहूगा थी नमस्ते बेटा नमस्ते क्या नाम आपका स्नेहा कुमारी तो आपको कैसा लग राज भाई के बारे में कितना प्राउड फील कर पा रहे हो आप प्राउड तो बहुत जादा हो रहा कि मेरा भाई निकाल लिया है अच्छा आपको ये फील नहीं होता था कि भाई को कहां मैं तो यही बोलना चाहूंगी विजिट कर सको विडियो और से लाइक कमेंट जरूर करियो नाम राम जी